नमस्कार, Republic Bharat के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वैभव मिश्रा। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव समेत चार राज्यों के विधानसभा चुनाव संपन्न हुए हैं। नतीजे हम सबके सामने हैं। चार राज्यों में BJP ने सरकार बनाई, जबकि एक राज्य में आम आदमी पार्टी ने शानदार मैंडेट के साथ सरकार बनाई और वो राज्य है पंजाब। अब इन चुनावी नतीजों के बाद सबसे बड़ी बात यह, गुजरात में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों के लिए, विधानसभा चुनाव के शंखनाद के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर गुजरात पहुंचे। गुजरात पहुंचने के बीच अब सवाल यह उठ रहा है राजनीतिक फिजाओं में कि जिस तरह से congress की करारी हार हुई है इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में, जिस तरह से अखिलेश यादव की हार हुई है उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में, आने वाली 2024 में जब लोकसभा के चुनाव होंगे तो क्या ये बिखरा विपक्ष और बिखरे विपक्ष की तरफ से फ्रंट पर कौन आएगा जो टक्कर देगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और BJP को? सवाल जरूरी इसलिए भी है क्योंकि 2022 विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश और इन चुनाव के नतीजों के बाद जब BJP को पूर्ण बहुमत मिला, तब दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी BJP कार्यालय पहुंचते हैं और कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हैं। कार्यकर्ताओं के संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बहुत बड़ी बात कहते हैं। उन्होंने कहा कि 2022 का ये चुनाव, 2022 का विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश का आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव की दिशा तय करेगा। अब आप समझिए मतलब इसके पीछे क्या है, क्योंकि congress का जो इस परफॉर्मेंस रहा इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में, इकलौता congress पंजाब में थी। पंजाब में congress शानदार प्रदर्शन कर रही थी, लेकिन congress के अंदरूनी जो कुछ स्थितियां बनी पंजाब congress ने, उसने पंजाब congress के अंदर भी congress को डुबोने का काम किया और पंजाब में आम आदमी पार्टी जो है वो वर्चस्व में आई और उसने बहुत शानदार मैंडेट के साथ सरकार बनाई। अरविंद केजरीवाल को हमने सुना, उनका यह कहना था कि अब ये केंद्रीय नेतृत्व यानी कि अब राज्य स्तरीय पॉलिटिक्स से थोड़ा सा ऊपर उठकर केंद्र में टक्कर देंगे प्रधानमंत्री मोदी को। नाम तो उन्होंने नहीं लिया, लेकिन नाम न लेते हुए इनडायरेक्टली उन्होंने इस बात का जिक्र जरूर किया कि 2024 में वो चुनौती बनकर साबित होंगे केंद्र सरकार के सामने, BJP सरकार के सामने। ऐसे में अब बड़ा सवाल यह है कि क्या ममता बनर्जी फ्रंट फुट पर आएंगी? गठबंधन जो बिखरा है उसमें क्या ममता बनर्जी फ्रंट फुट पर आएंगे? क्योंकि बंगाल में परफॉर्मेंस जो तृणमूल congress का था उसने ममता बनर्जी को एक पायदान तो ऊपर जरूर पहुंचाया है, लेकिन बांग्ला भाषी होने के चलते अगर वो केंद्र में आती हैं या फिर बांग्ला भाषी होने के चलते जब वो हिंदी राज्यों में आती हैं जहां पर हिंदी बोलीचाल या फिर आम भाषाएं जो हैं वो बोलचाल की हैं, वहां पर क्या ममता बनर्जी को लोग पसंद करेंगे? अखिलेश यादव भी एक बड़ा विकल्प के तौर पर उभर सकते थे, लेकिन उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में अखिलेश यादव की हार अखिलेश यादव को बैकफुट पर ले गई है। आम आदमी पार्टी की बात करें, आम आदमी पार्टी ने पंजाब में शानदार मैंडेट हासिल किया और उस वक्त हासिल किया जब पंजाब में congress शानदार परफॉर्मेंस कर रही थी। अगर ये पिछले छह महीने के जो उठापटक हुई congress के अंदर इसको छोड़ दे तो उसके पहले congress के अंदर थोड़ी बहुत हलचलें जरूर थी, लेकिन यह कहा जा सकता था कि यहां पंजाब congress में ऑल is well है। तीन पार्टियां हैं ऐसी जो फ्रंट फुट पर 2024 में आ सकती थी। congress इसलिए नहीं क्योंकि congress का जो परफॉर्मेंस इन पांच विधानसभाओं में रहा है, इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों में रहा है, वो congress को बहुत पीछे ले गया है। जिस जनाधार को तलाशने के लिए congress उत्तर प्रदेश के अंदर प्रियंका गांधी को लॉन्च करती है और प्रियंका गांधी कैंपेनिंग शानदार तरीके से उत्तर प्रदेश के अंदर करती हैं, महिला कार्ड खेलती है, महिला कार्ड के चलते वो महिलाओं को दो सौ सैंतालीस महिलाओं को टिकट देती है congress पार्टी से। ऐसे में सिर्फ और सिर्फ उनकी पार्टी से एक महिला चुनाव जीतती है। अब आप सोचिए congress कितना ज्यादा बैकफुट पर इस चुनाव के बाद गई है। 2024 आते आते congress को अगर फ्रंट फुट पर आना है तो थोड़ा सा मुश्किलें congress के लिए जरूर होंगी। सवाल वही है कि आखिर 2024 में BJP के सामने केंद्र में सीधे तौर पर कौन टक्कर देता हुआ नजर आएगा, क्योंकि प्रशांत किशोर को हमने सुना इन चुनावी नतीजों के बाद तो रणनीतिक जो राजनीतिक रणनीत, रणनीतिकार हैं प्रशांत किशोर, उनका यह कहना था कि इन चुनावों का कोई खास असर 2024 के आम चुनावों में पड़ता हुआ नहीं नजर आएगा। तो BJP इन चुनावों को और इन नतीजों को भुनाने की बात करते हुए नजर आ रही है। तमाम राजनीतिक विशेषज्ञ लोगों का यह कहना है कि इन चुनावों का आम चुनाव में असर नहीं पड़ेगा, लेकिन क्या असर पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा इसके लिए थोड़ा सा इंतजार और करना होगा। जब 2024 के आम चुनाव होंगे, आम चुनाव में फ्रंट फुट पर कौन आता है विपक्ष की तरफ से, इसके लिए भी बहुत इंतजार करना होगा। अगर अभी तक आपने Republic Bharat का डिजिटल प्लेटफॉर्म सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब पर जाइए, Republic Bharat के डिजिटल प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करना ना भूलें।